Hello everyone, welcome to PW onlyias। दोस्तों आज के सेशन के अंदर हम डिस्कस करेंगे 12 से लेकर 19 मई के बीच में जो भी इंपॉर्टेंट इकोनॉमी के रिगार्डिंग current affairs थे उन सबको हम आज के सेशन में यहाँ पे आज डिस्कस करेंगे। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज का डिस्कशन। पहला देखो हम जो टॉपिक डिस्कस करेंगे वो है नेटवर्क इफेक्ट्स के बारे में। देखो दरअसल में हुआ पता क्या है, एक बिल का बहुत चर्चा हो रही है, ठीक है, इलेक्शंस के बाद हो सकता है वैसा बिल भी आए, बट वो हमें इंपॉर्टेंट नहीं है हमारे एग्जाम पर्सपेक्टिव से। पर ये टर्म का आखिर मतलब क्या होता है नेटवर्क इफेक्ट्स का, ये मीनिंग समझना हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। मैं आपको ना एक एग्जांपल से समझाता हूँ। यहाँ पर वैसे तो एक ईबे का एग्जाम्पल लिया हुआ है, आप कोई भी एग्जाम्पल और भी ले सकते हो। जैसे मान लो आप अब ईबे तो चलो ज़्यादा नहीं, बट अमेजॉन हो गया या फ्लिपकार्ट हो गया, कुछ भी ऐसा सोचो, या और छोड़ो आप लोग अपना व्हाट्सएप वगैरह ही क्यों नहीं देखते। समझना इस बात को कि मैं कहना क्या चाह रहा हूँ। एक चीज़ इमेजिन करो, आप लोग व्हाट्सएप क्यों यूज़ करते हो? आप बोलोगे सर हम व्हाट्सएप इसलिए यूज़ करते हैं कि मान लो हमें अपने दोस्त के साथ कई बार बातचीत करनी होती है, उसके लिए हम व्हाट्सएप का यूज़ करते हैं, अपने एक दूसरे को हम टेक्स्ट मैसेज भेजते रहते हैं। ठीक बात है, पर मुझे आप ये बताओ अगर सिर्फ मैसेज ही भेजने हैं तो हमारे पास तो हज़ारों ऐप्स हैं ऐसी, व्हाट्सएप एकमात्र थोड़ी है, ऐसे तो बहुत सारी बहुत सारी और ऐप्स आपको देखने को मिल जाएंगी, और शायद उनमें से कुछ ऐप्स ऐसी भी हो सकती है जिनके फीचर्स भी व्हाट्सएप से बढ़िया होंगे। पर आप व्हाट्सएप ही क्यों यूज़ करते हो? वो आप इसलिए यूज़ कर सकते हो क्योंकि ना आपके पास तो व्हाट्सएप है ही है और आपके दोस्त के पास भी है। समझ रहे हो? हो पता क्या रहा है यहाँ पर ना, बहुत ज़्यादा लोग एक नेटवर्क के ऊपर होते हैं, तो कहीं ना कहीं जब सामने वाला बढ़ता रहता है उसकी पॉपुलेशन, उससे वो चीज़ बढ़िया होती रहती है। मैं आपको एक एग्जांपल समझाता हूँ, जैसे व्हाट्सएप की बात कर रहा था ना, अगर मान लो कोई ऐसी ऐप है जो आपने डाउनलोड कर ली, आपको लगा यार इसके तो बहुत बढ़िया फीचर है, बहुत अच्छे ढंग से मैं मैसेज भेज पाऊंगा या और कम्युनिकेट कर पाऊंगा, पर अगर मान लो सामने आपके दोस्त उस ऐप के ऊपर है ही नहीं, तो क्या आपके लिए वो ऐप रेलिवेंट हुई? भले ही उसके फीचर व्हाट्सएप के बढ़िया थे, पर अगर आपके दोस्त ही वहां पे एग्जिस्ट नहीं करते, do you really think वो ऐप आपके लिए मदद करेगी? The answer is no, नहीं करेगी। समझे? तो नेटवर्क इफेक्ट पता क्या होता है? नेटवर्क इफेक्ट का मतलब होता है जैसे जैसे नेटवर्क बड़ा होता रहता है, यानी कि नंबर ऑफ यूजर जैसे जैसे बढ़ते रहते हैं, उससे कहीं ना कहीं वो एक प्लेटफॉर्म की वैल्यू बढ़ती रहती है। व्हाट्सएप इसीलिए बढ़िया है क्योंकि आपके सारे दोस्त, या सारे नहीं ज्यादातर दोस्त आपके व्हाट्सएप के ऊपर हैं, आपको किसी से भी बातचीत करनी होती है आप बड़े आराम से कर लेते हो। तो do you understand? अगर मान लो व्हाट्सएप के ऊपर कोई होता ही ना, तो आप भी नहीं व्हाट्सएप यूज करते, क्योंकि आपको पता है यार मेरे दोस्त ही नहीं है, मैं, मेरे पास कोई बात करने को ही नहीं है व्हाट्सएप के ऊपर, तो छोड़ो यार व्हाट्सएप क्यों ही यूज करना। Do you understand this point? इसी तरह से आप एग्जाम्पल लो अमेजॉन का। अब अमेजॉन के ऊपर पता क्या होता है, अमेजॉन के ऊपर कुछ नंबर ऑफ बायर्स होते हैं, कुछ नंबर ऑफ सेलर्स होते हैं। अब मान लो लेट से आज बायर्स थे हजार, एक साल बाद ये बढ़ के एक लाख हो गए। अब यहां पर क्या हुआ, number of buyers got increased, ठीक है ना, बायर्स बढ़ गए जिनको खरीदना है। तो क्या आपको नहीं लगता सेलर्स भी अपने आप इंक्रीज होंगे? क्योंकि जब सेलर्स ये बात रियलाइज करेंगे यार यहाँ पे इतने सारे बायर्स हैं, बायर्स की वैल्यू कंसिस्टेंटली बढ़ती जा रही है अगर अमेजॉन के ऊपर, तो सेलर्स भी तो यही चाहेंगे ना यार हम भी एक काम करते हैं, अपने आप को अमेजॉन के ऊपर रजिस्टर करते हैं। तो हो पता क्या रहा है, जैसे जैसे नंबर ऑफ यूजर्स बढ़ते जा रहे हैं उसकी वजह से आपकी जो अमेजॉन की वर्थ है वो इंक्रीज होती जा रही है। इसी चीज को हम बोलते हैं नेटवर्क इफेक्ट। एज सून, तो यहाँ पे आप एक बार डेफिनेशन पढ़ लो। डेफिनेशन है the idea that an increased number of users improves the value of a good और सर्विस। इसी चीज को बोलते हैं नेटवर्क इफेक्ट। तो UPSC आपसे डायरेक्टली पूछ सकता है कि नेटवर्क इफेक्ट न्यूज में था, इसका अर्थ क्या होता है। I hope ये चीज आप समझ गए होंगे। अब यहाँ पर भी ना नेटवर्क इफेक्ट में दो तरह की चीजें होती हैं, एक होता है क्रॉस साइड नेटवर्क इफेक्ट्स, एक होता है सेम साइड नेटवर्क इफेक्ट। क्या मतलब इस चीज का? देखो यहाँ पे साइड्स हैं दो, कौन सी दो साइड्स? एक आपकी बायर वाली साइड, एक होती है आपकी सेलर वाली साइड। अब क्योंकि बायर ज्यादा थे इसकी वजह से सेलर्स अट्रैक्ट हुए अपने आप को अमेजॉन के साथ रजिस्टर कराने के लिए। सेलर्स को पता लगेगा ना यार इतने ज्यादा बायर्स हैं तो चलो हम भी वहां पे सेल करते हैं अपना प्रोडक्ट। और बायर्स को क्या लगेगा, बायर्स को लगेगा यार इतने ज्यादा सेलर्स हैं अमेजॉन के ऊपर, चलो हम अमेजॉन से खरीदते हैं। तो ज्यादा बायर्स होने का फायदा, मतलब ज्यादा बायर्स होने की वजह से सेलर्स अट्रैक्ट हो रहे हैं अमेजॉन के ऊपर आने के लिए, एंड ज्यादा सेलर्स होने की वजह से बायर्स अपने आप को अमेजॉन के ऊपर खरीदना चाह रहे हैं। तो यहां पर ना ज्यादा बायर्स होने का फायदा ज्यादा सेलर्स को मिल रहा है, ज्यादा सेलर्स होने का फायदा बायर्स को मिल रहा है। इस चीज को बोलते हैं क्रॉस साइड, क्योंकि अपोजिट साइड के ऊपर इफेक्ट आ रहा है ना, this is known as cross side network effect. तो क्रॉस साइड का मतलब एक साइड का दूसरी साइड के ऊपर इंपैक्ट होना is cross side network effect. इसी तरह से एक होता है सेम साइड नेटवर्क इफेक्ट। इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब ये होता है कि मान लो अगर ऑलरेडी बहुत सारे बायर्स हैं तो इनको देख के अगर और नए बायर्स आएंगे और वो भी सोचेंगे यार हम भी चलो यहाँ पे आते हैं, तो बायर्स का बायर्स के ऊपर इंपैक्ट हुआ, इसको बोलेंगे सेम साइड नेटवर्क इफेक्ट। उसी तरह से अगर मान लो बहुत सारे सेलर्स थे तो उसको देख के और नए सेलर्स अट्रैक्ट होंगे कि चलो हम भी बेचते हैं, तो इसको बोलते हैं सेम साइड नेटवर्क इफेक्ट्स। तो बात मेरे कहने का सिंपल सी इतना था कि जब हम बात करेंगे क्रॉस साइड की, तो क्रॉस साइड का मतलब रहेगा कि बायर्स का इंपैक्ट आ रहा है सेलर्स के ऊपर और सेलर्स का इंपैक्ट आ रहा है बायर्स के ऊपर। और जब हम बात करेंगे सेम साइड नेटवर्क इफेक्ट की, इसका मतलब होगा बायर्स का इंपैक्ट बायर्स के ऊपर and at the same time मतलब सेलर्स का इंपैक्ट सेलर के ऊपर। तो सेम के ऊपर होता है तो सेम साइड नेटवर्क इफेक्ट, दूसरे वाले के ऊपर होता है तो उसको बोलेंगे क्रॉस साइड नेटवर्क इफेक्ट्स। का मतलब आप समझ ही गए होंगे। और बहुत सारे एग्जांपल्स हैं जैसे फेसबुक हो गया, ट्विटर हो गया, ये इसीलिए इतने ज़्यादा पॉपुलर हैं क्योंकि यहाँ पे नंबर ऑफ यूजर्स बढ़ते जा रहे हैं। नंबर ऑफ यूजर्स बढ़ते जा रहे हैं तो फेसबुक ट्विटर की जो वैल्यू है वो अपने आप इंक्रीज होती जा रही है। अमेजॉन हो गया, ये एक एग्जाम्पल हो गया। गेमिंग प्लेटफॉर्म जो ऑनलाइन गेमिंग वगैरह करते हैं ना, उसका वर्थ इसीलिए है क्योंकि जैसे जैसे नंबर ऑफ यूजर्स बढ़ेंगे उससे लोगों का ज़्यादा अट्रैक्टिंग फील करेंगे। एंड सिमिलरली जैसे ऊबर हो गया, लिफ्ट हो गया, ये इस तरह के जो राइड शेयरिंग प्लेटफॉर्म्स होते हैं ये भी आपके नेटवर्क इफेक्ट्स के अंतर्गत ही काम करते हैं। तो आई होप ये नेटवर्क इफेक्ट का कॉन्सेप्ट क्या होता है ये आप सब लोग अच्छे से समझ गए होंगे। दोस्तों कुछ लोग मेरे से पूछते रहते हैं सर आपसे कनेक्ट कैसे कर सकते हैं, ठीक है ना। तो देखो मेरे पास भी नेटवर्क इफेक्ट है, ठीक है ना, तो मेरे पास यहाँ पे आप मेरे साथ टेलीग्राम के ऊपर जुड़ सकते हो, Rishabh Sharma sir PW. Plus at the same time आपको अगर इसकी पीडीएफ चाहिए आज के सेशन की, तो ये जो पीडीएफ है ना ये आपको मेरे इसी Telegram channel Rishabh Sharma sir PW पे आपको मिल जाएगी। दोस्तों अगला टॉपिक जो हम डिस्कस करेंगे वो होगा with regards to surety bonds. Surety bonds समझने की कोशिश करते हैं, एग्जाम्पल से समझेंगे तो बिल्कुल क्लैरिटी हो जाएगी कि आखिर यहाँ पे बात हो किस चीज़ की रही है। एक एग्जाम्पल से इमेजिन करो, मान लो जैसे मैं हूँ सरकार, ठीक है, अब गवर्नमेंट थी, ठीक है, गवर्नमेंट ने पता क्या बोला, गवर्नमेंट ने बोला यार हमें कुछ बनाना है, मान लो रोड बनवानी है या कुछ भी और ऐसे इंफ्रास्ट्रक्चर का कुछ भी प्रोजेक्ट बनवाना है, ठीक है। अब यहाँ पर पता क्या हो सकता है, कोई बंदा होगा जो बिड करेगा इसके लिए कि यार मैं बनवाऊंगा आपकी रोड हो या कुछ भी और इंफ्रास्ट्रक्चर, ठीक है, पर सरकार को ना इसके ऊपर बंदे पर भरोसा नहीं होगा। आप बोलेंगे सर भरोसा क्यों नहीं होगा, क्योंकि आप नोटिस करो ना यार, कई बार पता क्या होता है, जब भी ऐसे कुछ प्रोजेक्ट आते हैं कहीं ना कहीं उसमें कॉस्ट बढ़ जाती है। पहले बोला जाता है कि इतने हज़ार करोड़ लगेंगे, अब बाद में बोलते हैं नहीं, या फिर टाइम का रहता है चैलेंज कि बोला जाता है कि एक साल में कंप्लीट हो जाएगा प्रोजेक्ट, प्रोजेक्ट पाँच पाँच साल चलता रहता है। या फिर कई बार क्वालिटी के कंसर्न होते हैं कि सड़क अच्छी बननी चाहिए थी पर उन्होंने एक बहुत ही घटिया क्वालिटी की सड़क बना दी। तो इस चक्कर में हुआ पता क्या, सरकार कहीं ना कहीं इस बंदे के ऊपर ट्रस्ट नहीं कर पाई, पर सरकार को प्रोजेक्ट तो देना ही देना है, है ना, प्रोजेक्ट तो देना ही देना है। तो सरकार ने पता क्या बोला इस बंदे को कि भाई आप ना एक तरह की गारंटी लेकर आओ। क्या लेकर आओ, गारंटी। गारंटी किससे आएगी, वो आएगी श्योरिटी से। मतलब जैसे फॉर एग्जांपल आप ना किसी इंश्योरेंस कंपनी के पास जाओ या फिर आप किसी बैंक के पास जाओ, ठीक है। अब ये जो इंश्योरेंस कंपनी है, ये जो बैंक है, ये क्या करेगा, ये गारंटी देगा। गारंटी किस बात की, गारंटी इस बात की कि कल को अगर इस वाले बंदे ने प्रोजेक्ट टाइम के ऊपर कंप्लीट नहीं किया, प्रोजेक्ट की कॉस्ट ढंग से नहीं करी, या फिर बहुत ही घटिया क्वालिटी का काम किया, तो उस केस में जो सरकार को नुकसान हुआ ना, वो यहाँ पर इंश्योरेंस कंपनी या बैंक प्रोवाइड कर देगा। Do you understand? तो यहाँ पर ना एक्चुअल में श्योरिटी बॉन्ड के अंदर तीन लोग होते हैं। एक तो होता है आपका ऑब्लाइजी। ऑब्लाइजी मतलब जैसे आपकी जो सरकार थी वो वाला, ठीक है ना, जिसको मतलब कहीं ना कहीं कुछ काम करवाना है। एक होता है आपका प्रिंसिपल। प्रिंसिपल होते हैं आप, मतलब जिसने काम करना है, इंफ्रास्ट्रक्चर जो बनवाएगा उसको बोलते हैं प्रिंसिपल। और तीसरा जो इसकी गारंटी देगा, जो इंश्योरेंस करेगा, उसको बोल देंगे हम श्योरिटी। तो यहाँ पे हुआ पता क्या, सरकार को क्या फायदा हुआ इस चीज के श्योरिटी बॉन्ड के थ्रू? सरकार को ये फायदा हुआ कि अब इसको पता है यार कि मेरा जो मैं चाहता था ना क्वालिटी ऑफ सर्विस, वो मुझे मिल जाएगी, जैसा मैं सड़क चाहता था वैसा मुझे मिल जाएगा। अगर नहीं मिला तो, तो कोई दिक्कत नहीं है, मैं यहाँ से इस इंश्योरेंस कंपनी से या इस बैंक से मैं पैसा मुझे मिल जाएगा। क्यों? क्योंकि इस इंश्योरेंस कंपनी का काम क्या था, यही तो काम था इसका कि वो उसी प्रॉपर क्वालिटी और प्रॉपर तरीके से काम हो। अब आप पूछेंगे सर इससे इंश्योरेंस कंपनी को क्या फायदा हुआ? इंश्योरेंस कंपनी को फायदा ये हुआ कि ये जो यहाँ पे प्रिंसिपल बैठा है ना, ये यहाँ पे क्या करेगा, ये इसको प्रीमियम पे करेगा। जब भी आप कोई इंश्योरेंस खरीदते हो तो आप प्रीमियम पे करते हो ना, बिल्कुल ठीक बात है। तो यहाँ पर ये यहाँ पे प्रीमियम उसको अकॉर्डिंगली देगा, ठीक है। तो प्रिंसिपल इस तरह से इस बॉन्ड को परचेज करेगा, अकॉर्डिंगली प्रीमियम देता रहेगा, एंड अगर इसने ढंग से काम नहीं किया तो सरकार को नुकसान नहीं होगा, वो यहाँ पे इंश्योरेंस कंपनी इसको यहाँ पे दे देगी। तो एक तरह से ना ट्रस्ट एस्टैब्लिश करने के लिए ये सिक्योरिटी बॉन्ड अपने आप में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो ध्यान रखने वाली बात यह है कि यहाँ पर होती है तीन कंपनीज या तीन पार्टीज। एक होती है आपकी श्योरिटी, जैसे जो कोई इंश्योरेंस कंपनी हो गया, एसबीआई जनरल, ये सब क्या करते हैं, फाइनेंशियल गारंटी देते हैं किसको, सरकार को, कि भाई कोई दिक्कत नहीं, अगर प्रिंसिपल वाले ने काम नहीं ना किया तो हम आपको पैसा दे देंगे। प्रिंसिपल कौन होता है, जो कहीं ना कंट्रैक्टर होता है, और आपका जो ओब्लाइजी या बेनिफिशियरी होता है वो सरकार या जो भी इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट अथॉरिटी होती है, ये होती है आपकी ओब्लाइजी या बेनिफिशियरी। तो इस तरह से श्योरिटी बॉन्ड्स वर्क करते हैं, जहां पर आपकी तीन पार्टीज मैंने आपको बता दिया। तो हुआ क्या, एक तरह से ना रिस्क आपने ट्रांसफर कर दिया किसके ऊपर, इंश्योरेंस कंपनी के ऊपर। वो क्या देती है, एक गारंटी देती है। तो एक तरह से three party contract legally binding हो चुका है ये, ठीक है ना, जहां पर अकॉर्डिंगली वो अपनी ऑब्लिगेशंस को फुलफिल करते हैं। साथ ही साथ अगर आप नोटिस करोगे प्रिंसिपल ने अगर डिलीवर नहीं किया तो इंश्योरेंस कंपनी कहीं ना कहीं उसको मॉनेटरी पेमेंट दे देती है। तो डेफिनेटली इससे ट्रस्ट बढ़ता है, क्रेडिबिलिटी बनती है, फाइनेंशियल गारंटी हो जाती है कि प्रॉपर तरह से काम हो रहा है नहीं हो रहा, बिजनेस अपॉर्चुनिटीज इससे बढ़ती हैं, इंक्रीज होती हैं, एंड कहीं ना कहीं प्रोजेक्ट ना समय के ऊपर कंप्लीट होता है। क्योंकि आप नोटिस करो ना, अगर मान लो जो प्रिंसिपल है वो डिफॉल्ट करता है अपने ऑब्लिगेशंस के ऊपर, तो वहां पर आपका जो इंश्योरेंस कंपनी है या जो बैंक है वो कहीं ना कहीं बीच में आएगा, वो नेसेसरी स्टेप्स लेगा ताकि इंश्योर किया जा पाए कि आपका जो प्रोजेक्ट है वो समय के ऊपर कंप्लीट हो जाए। तो this is how surety bonds help in providing security to all the three parties जो कि यहाँ पे इन्वॉल्व है। दोस्तों नेक्स्ट हमारा टॉपिक है जीएसपी के regarding generalise system of preferences. अब देखो ये जो टॉपिक है ना जीएसपी बार बार न्यूज में आता रहता है, तो मैंने सोचा एक बार डिस्कस हम कर ही लेते हैं। दरअसल में ना एक एंटिटी है यूएनसीटैड, हालांकि आज के समय इसका नाम चेंज होके United Nation Trade and Development हो गया है, ठीक है ना। अभी इन्होंने रिसेंटली अपना नाम बदला है थोड़ा सा, तो कॉन्फ्रेंस वर्ड यहाँ से हट चुका है, बट अभी जो नया नाम है United Nation Trade and Development. इसके द्वारा 1971 के अंदर इस जीएसपी को इंट्रोड्यूस किया गया था या इंस्टीट्यूट किया गया था, रादर I should say institute किया गया था 1971 के अंदर। पर आप पूछेंगे सर ये है क्या GSP, what do you mean by generalise system of preferences. देखो मान लो यहाँ पर ना आपकी कोई डेवलप्ड कंट्री है, ठीक है, and on the other hand यहाँ पर आपकी कोई डेवलपिंग कंट्री है या फिर you know इस तरह से कुछ ऐसी कंट्री है जहां पर कुछ प्रोडक्ट्स बनते हैं, ठीक है। अब मान लो ये डेवलप्ड कंट्री चाहती है यार इस डेवलपिंग कंट्रीज के अगर मान लो कुछ प्रोडक्ट इस कंट्री में आएंगे डेवलप्ड कंट्री के अंदर, तो यहाँ पर उनको टैरिफ वगैरह लगाना पड़ेगा, बिल्कुल सही बात है। पर आप नोटिस करो इससे ना कहीं ना कहीं इस डेवलप कंट्री के जो लोकल लोग होते हैं उनको काफ़ी नुकसान होता है, राइट। जब भी ये यहाँ पे डेवलपिंग कंट्रीज वाले कुछ प्रोडक्ट एक्सपोर्ट करेंगे, अगर उसके ऊपर प्रॉपर इस तरह टैरिफ वगैरह लगेंगे, उससे बहुत दिक्कत आएगी इस डेवलपिंग कंट्री को, वहाँ के लोगों का विकास नहीं हो पाएगा, वहाँ के लोगों की ज़िंदगी बढ़िया नहीं हो पाएगी। तो ऐसे केस में ना ये जो डेवलप्ड कंट्री है ये एक जीएसपी सिस्टम लेकर आ सकती है।
जहां पर क्या होगा, जहां पर इस कंट्री को क्या मिलेगा, प्रेफरेंशियल टैरिफ ट्रीटमेंट, यानी कि अगर कोई भी प्रोडक्ट ये इंपोर्ट करेंगे इस पर्टिकुलर डेवलपिंग कंट्री से तो वहां पर उनको को प्रॉपर प्रेफरेंशियल ट्रीटमेंट यहाँ पे मिलेगा। जो आपके कस्टम ड्यूटीज होती हैं वो यहाँ पर इनके ऊपर या तो कम लगेंगी या फिर नहीं भी लग सकती। इससे क्या हो रहा है, इस डेवलपिंग कंट्री के ना लोगों को फायदा हो रहा है। That is the function of GSP. कुछ समय पहले तक, स्पेशली जब डोनाल्ड ट्रंप थे ना, उससे पहले के कार्यकाल तक भारत के बहुत सारे प्रोडक्ट के ऊपर यूएस में जीएसपी मिलता था, यानी कि भारत के प्रोडक्ट्स आसानी से वहां पे जा सकते थे एंड उससे कहीं ना कहीं भारतीय एक्सपोर्टर्स को काफ़ी फायदा होता था। पर जब ट्रंप जी आए, उन्होंने कहीं ना कहीं इस सिस्टम के ऊपर रोक लगा दी, राइट। एंड अकॉर्डिंगली उन्होंने बोला कि यार भारत तो अब काफ़ी आगे बढ़ चुका है, तो इसके ऊपर जीएसपी देने की जरूरत नहीं है। हालांकि बहुत सारी कॉन्ट्रोवर्सीज हुई उस समय के ऊपर, बट हम उन कॉन्ट्रोवर्सीज के अंदर नहीं जाना, हमें जीएसपी का मतलब समझना था, वो हम यहाँ पे समझ चुके हैं। और भी बहुत सारी चीज़ें जीएसपी के अंतर्गत देखी जाती हैं, जैसे for example rules of origin के बारे में। देखो समझो इस बात को, मान लेते हैं कि यूएसए ने ना लेट से किसी एक्स वाई जी मान लो बांग्लादेश के ऊपर जीएसपी दे रखा है, तो बांग्लादेश से कोई प्रोडक्ट जाएगा यूएसए तो बांग्लादेश को फायदा होगा, मतलब उतने यहाँ ड्यूटीज वगैरह नहीं लगेंगी। पर ऐसा नहीं होना चाहिए कि चाइना यहाँ पे बीच में आ जाए, चाइना अपना कोई प्रोडक्ट बांग्लादेश भेजे एंड बांग्लादेश से वो प्रोडक्ट जाए यूएसए, मतलब छोटा मोटा वैल्यू एडिशन मान लो बांग्लादेश के अंदर कर दिया, फिर बोल दिया कि ये प्रोडक्ट तो बांग्लादेश में बना है। अगर ऐसा केस होता है ना, तो इसको उस केस में हम रूल्स ऑफ ओरिजिन चेक करते हैं। ये देखा जाता है कि प्रोडक्ट एक्चुअल में ओरिजिनेट कहाँ पे हुआ, तो इनडायरेक्टली ऐसा ना हो कि चाइना को फायदा मिल जाए, जबकि फायदा हमने किसको देना था, आपकी जो जो डेवलपिंग कंट्रीज वगैरह को यहाँ पे या लीस्ट डेवलप्ड कंट्रीज उनको हमें फायदा देना था। तो रूल्स ऑफ ओरिजिन यहाँ पे डेफिनेटली चेक किए जाते हैं। एंड इंपॉर्टेंट बात यह है, ये एक यूनिलैटरल स्कीम है। यहाँ पर यूएसए बांग्लादेश को फायदा दे रहा है, यूएसए बांग्लादेश के ऊपर टैरिफ नहीं लगा रहा या टैरिफ कम लगा रहा है, इसका मतलब ये नहीं है कि बांग्लादेश भी यूएसए के ऊपर कम टैरिफ लगाएगा, नो। एक समझो फर्क, एक होता है आपका free trade agreement. Free trade agreement पता क्या होता है, दो कंट्रीज होती हैं, पहली कंट्री दूसरी को फायदा देती है तो दूसरी भी पहले वाले को फायदा देती है। पर जीएसपी क्या है, यूनिलैटरल, मतलब एक ही साइड की स्कीम है। यूएसए फायदा देगा बांग्लादेश को, जरूरी नहीं है कि बांग्लादेश भी यूएसए को कुछ फायदा दे, ठीक है। तो no reciprocal custom duty preferences required from beneficiary developing countries. बहुत सारी कंट्रीज ने इस तरह से दे रखा है, यहाँ पर आप उनके कुछ नाम भी पढ़ सकते हो, यूएस हो गया, यूके हो गया, इस तरह की चीजें। तो ये कुछ मैंने आपको पॉइंटर्स से जब आपको पता होने चाहिए थे। बाकी देखो, जब इंडिया का यूएसपी होता था, मतलब यूएस के साथ जीएसपी होता था, तो उस समय भारत के लगभग दस प्रतिशत एक्सपोर्ट्स को जीएसपी के अंदर कवर किया गया था। यूरोपियन यूनियन का जो जीएसपी है वहां पर लगभग इंडिया के चालीस परसेंट जो एक्सपोर्ट्स होते हैं वो जीएसपी के अंदर कवर होते हैं। यानी कि यहाँ पर ये जो प्रोडक्ट्स होते हैं इनके ऊपर जो हमारी कस्टम ड्यूटी होती है वो या तो कम है या फिर एलिमिनेट हो रखी है। This is about generalise system of preferences. I hope आप सबको इनका मीनिंग समझ आ गया होगा।
नेक्स्ट हमारा टॉपिक है India and Eurasian Economic Union to start FTA talks. देखो एफटीए आप समझते होंगे, एफटीए का अर्थ होता है आपका free trade agreement, right. Free trade agreement basically दो या दो से ज़्यादा देशों के अंदर एक पैक्ट होता है जिसके माध्यम से वो बैरियर्स को कम करते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल ये कंट्री ए है, ये कंट्री बी है। अब यहाँ पर कुछ सामान ए से बी जाता है, कुछ बी से ए आता है। इस केस के अंदर उनकी कोशिश रहती है फ्री ट्रेड एग्रीमेंट के अंदर कि जो भी टैरिफ है, कोटा है, सब्सिडीज़ हैं या और जो कहीं ना कहीं कुछ प्रोविजंस होते हैं ना, उनको कहीं ना कहीं हम कम करें या ख़त्म कर दें। उससे क्या होगा, दोनों कंट्रीज़ के बीच में आपस में जो ट्रेड होगा वो आसानी से हो पाएगा। बैरियर्स हम यहाँ पे कम करने की यहाँ पे कोशिश करते हैं। तो जो डेविड रिकार्डो था उनके द्वारा यहाँ पे इस आइडिया को बताया गया। Plus at the same time आपको प्रेफरेंशियल ट्रेड एग्रीमेंट होता है जो बिल्कुल बेसिक लेवल का एक एफटीए होता है। फिर उसके बाद आपका सेसा, सेपा, इसके अंदर मतलब द लेवल इंक्रीज होता रहता है, ठीक है ना, कैसे कैसे क्या क्या बेनिफिट्स दिए जाएंगे। भारत के बहुत सारे इस तरह से एफटीएस आपको पता होगा कि लगभग इंडिया ने अभी तक चौदह एक्टिव एफटीएस इंडिया के अभी करंटली चल रहे हैं, जहां पर डिफरेंट डिफरेंट आप नोटिस कर पाओगे ट्रेडिंग ब्लॉक्स को यहाँ पे कवर किया गया है। चौदह एक्टिव एफटीएस हैं इंडिविजुअल कंट्रीज और ट्रेडिंग ब्लॉक्स, जहां पर पच्चीस कंट्रीज को कवर किया गया है। अभी रिसेंटली भारत ने ई एफ टी ए यानी कि यूरोपियन फ्री ट्रेड एसोसिएशन के साथ भी साइन किया लेटेस्ट एफ टी ए, जहां पर आपको चार देश स्विट्जरलैंड, नॉर्वे, आइसलैंड और लाइकेंस्टाइन देखने को मिल जाएंगे। बहुत सारे और देशों के साथ भी हमारी बातचीत चल रही है, जैसे यूके और ओमान के साथ। तो यहाँ पर जो हम बात कर रहे हैं ना, वो बात कर रहे हैं यूरेशियन इकोनॉमिक यूनियन की। इनके साथ भी हमारे एफ टी ए टॉक्स यहाँ पे स्टार्ट हो रहे हैं। हम कोशिश कर रहे हैं कि जल्दी से जल्दी इन टॉक्स को कंप्लीट करें एंड अकॉर्डिंगली फिर इनके साथ भी फ्री ट्रेड एग्रीमेंट साइन करें। अब आपके दिमाग में आएगा सर ये यूरेशियन इकोनॉमिक यूनियन क्या है। देखो यहाँ पर आपको टोटल पांच कंट्रीज देखने को मिलती है, Russia, Kyrgyzstan, Kazakhstan, Armenia, Belarus. ये पांच नाम आपको ध्यान में रखने हैं। ये है रहे आपके पांच नाम, रशिया, कजाकिस्तान, बेलारूस, अर्मेनिया और किर्गिस्तान। ये पांचों देशों ने ना दो हज़ार चौदह के अंदर हम बात करें तो एक ट्रीटी साइन हुई Eurasian Economic Union and formally इसको एस्टैब्लिश किया गया दो हज़ार पंद्रह के अंदर। देखो आप यार नोटिस कर पाओगे ये रशिया के साथ यहाँ पे सबसे बड़ा प्लेयर कौन सा है, ऑब्वियसली रशिया ही है। तो कोशिश इसकी यही है कि जैसे वेस्ट के साथ काफ़ी कई बार इश्यूज रहते हैं तो ये कंट्रीज आपस में साथ में मिलके एक तरह से अच्छी खासी सिंगल मार्केट बना पाएँ। यहाँ पे आप इसके अंतर्गत देख पाओगे लगभग एक सौ तिरासी मिलियन पीपल रहते हैं इन पांचों देशों के अंदर, जहाँ पे इनकी कंबाइंड जीडीपी 2.4 ट्रिलियन देखने को मिल जाएगी। अब इसमें देखो बातें तो बहुत हैं, पांच कंट्रीज तो हैं, पर कहीं ना कहीं आप नोटिस करोगे जो सबसे इंपॉर्टेंट प्लेयर है वो आपका रशिया ही देखने को मिल जाएगा। भारत का सबसे बड़ा पार्टनर इस ब्लॉक के अंदर वो रशिया ही है, जिसके साथ हम नोटिस कर पाओगे कि रशिया के फेवर में हमारा ट्रेड जाता है। इसका रीज़न पता क्या है, हम भारतवासी बहुत सारी चीज़ें रशिया से मंगाते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल जब से रशिया यूक्रेन का क्राइसिस स्टार्ट हुआ है तब से क्रूड ऑयल हम बहुत ज़्यादा इंपोर्ट कर रहे हैं रशिया से। पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स हो गया, कोल, फर्टिलाइजर, वेजिटेबल ऑयल्स, बहुत सारी इस तरह की चीज़ें हम इंपोर्ट करते हैं। तो टोटल इंपोर्ट कितना होता है, इकसठ बिलियन डॉलर के आसपास दो हज़ार चौबीस में था। On the other hand export की बात करें तो एक्सपोर्ट बहुत हम कम करते हैं, लगभग चार से पाँच बिलियन डॉलर ही कर पाते हैं। तो जहाँ पर हम फार्मा, ड्रग्स ये सब चीज़ें भेजते हैं। तो एक तरह से आप नोटिस कर पाओगे कि जो ट्रेड है वो कहीं ना कहीं रशिया के फेवर में है। 50 बिलियन डॉलर से भी ज़्यादा हमारा ट्रेड डेफिसिट आपको देखने को मिल जाएगा विद रशिया। बाकी और कंट्रीज के साथ हम बहुत ज़्यादा एक्सपोर्ट नहीं करते या इंपोर्ट नहीं करते, कजाकिस्तान, अर्मेनिया, बेलारूस, किर्गिस्तान, छोटे मोटे नंबर्स हैं but those are not that big numbers. तो कल को अगर मान लो इंडिया और रशियन इकोनॉमिक यूनियन का इस तरह से एफटीए साइन होता है, उससे कहीं ना कहीं यहाँ पे रशिया को फ़ायदा होगा, क्योंकि रशिया जब से यूक्रेन के साथ कॉन्फ्लिक्ट में है तो बहुत सारे इश्यूज फेस कर रहा है दुनिया भर से, और वेस्टर्न सैंक्शंस भी उसके ऊपर हैं, स्विफ्ट बैन भी देखने को मिला था, ठीक है ना। तो कहीं ना कहीं रशिया के ऊपर बहुत इंपैक्ट आया था। तो इंडिया के साथ अगर एफटीए साइन होता है इस तरह से तो उनको फ़ायदा मिलेगा, हमारे डोमेस्टिक एक्सपोर्टर्स को फ़ायदा मिलेगा, यूएसए रशिया के डोमेस्टिक एक्सपोर्टर्स को भी यहाँ पर फ़ायदा मिलेगा, इंडिया को भी यहाँ पे डेफिनेटली और भी फ़ायदा हो सकता है। और जैसा मैंने आपको बताया कि Russia biggest source of cheap crude oil बना है पिछले कुछ समय के अंदर, तो वो भी हमें बेहतर और दाम यहाँ पे इंडिया को मिल सकते हैं चीप क्रूड ऑयल के अंतर्गत। तो these were some of the points जो आपको यहाँ पे पता होने चाहिए India and Russian economic union to start FTA talks के रिगार्डिंग। दोस्तों लास्ट वीक मैंने आपसे कुछ क्वेश्चंस पूछे थे, आप में से कुछ लोगों ने इसका आंसर भी दिया है। देखो यहाँ मैंने जो सवाल पूछा था ना आपसे, वो ये था कि कैपिटल मार्केट के अंदर क्या क्या चीज़ें इंक्लूड होती हैं। देखो जब भी हम बात करते हैं ना फाइनेंशियल मार्केट्स की, तो आप जानते होंगे फाइनेंशियल मार्केट्स को और मैं आपको दो मेजर टाइप्स के अंदर बता सकता हूँ। जैसे एक हो सकती है आपकी कैपिटल मार्केट और एक हो सकती है आपकी मनी मार्केट, राइट। जब हम बात करते हैं ना मनी मार्केट की, ये आप जानते होंगे कि एक शॉर्ट टर्म लेंडिंग मैकेनिज्म है जहां पर एक साल के लिए जनरली हम बात करते हैं। फॉर एग्जाम्पल आपके जैसे ट्रेजरी बिल्स हो गया, राइट, आपका कमर्शियल पेपर जो सीपीज होते हैं वो हो गया, सर्टिफिकेट ऑफ डिपॉजिट्स हो गया, ये सारे आपके मनी मार्केट के इंस्ट्रूमेंट्स हो जाते हैं। जैसे यहाँ पे लिखा है ना ट्रेजरी बिल मार्केट, ये डेफिनेटली आपका सेंट्रल गवर्नमेंट यहाँ पे इसको इशू करता है आपका 91 डेज, 182 डेज, 364 डेज उसके लिए। तो डेफिनेटली ये मनी मार्केट का इंस्ट्रूमेंट है, ये कैपिटल मार्केट का इंस्ट्रूमेंट तो है ही नहीं। और यहाँ पर जो सेकंड वाला है कॉल मनी मार्केट, ये भी आपका साफ साफ उसने वर्ड ही यूज़ कर दिया मनी मार्केट, तो ऑब्वियसली वो कैपिटल मार्केट में कैसे हो सकता है। ऑन द अदर हैंड जब मैं बात करता हूँ आपकी कैपिटल मार्केट की, तो कैपिटल मार्केट में लॉन्ग टर्म सिक्योरिटीज की हम यहाँ पे जनरली बात करते हैं, ठीक है, जिनको खरीदा या बेचा जाता है, जैसे सेबी के साथ लिंक हो गया, तो आपका स्टॉक मार्केट हो गया, गवर्नमेंट बॉन्ड मार्केट हो गया, ये चीज़ें आपकी कैपिटल मार्केट के अंतर्गत आ जाती हैं। तो फर्स्ट एंड जो फोर्थ है ये यहाँ पे आपके कैपिटल मार्केट के अंदर इंक्लूड होते हैं, तो इसलिए इसका सही आंसर बनेगा option number B only two. दूसरा मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था डीसीसीबीज के रिगार्डिंग। देखो एक्चुअल में होता क्या है ना, जब हम बात करते हैं कोऑपरेटिव्स की, तो आप जानते होंगे इनका जो थ्री टीयर मैकेनिज्म होता है, सबसे नीचे आपको primary agriculture credit societies PACS आपको देखने को मिल जाएंगी, फिर आपका डीसीसीबीज आ जाते हैं, district central cooperative banks, and इसी तरह से आपके जो स्टेट कोऑपरेटिव बैंक्स होते हैं वो यहाँ पे आ जाते हैं। अब यहाँ पर जो पहली बात वो कह रहा है कि जो डीसीसीबीज होते हैं वो ज़्यादा क्रेडिट डिलीवर करते हैं as compare to schedule commercial banks and RRBs, ये स्टेटमेंट अपने आप में काफ़ी गलत है, क्योंकि जब हम बात करते हैं ना शेड्यूल कमर्शियल बैंक्स की, तो लगभग 75% तो शेड्यूल कमर्शियल बैंक्स ही एग्रीकल्चर सेक्टर को क्रेडिट डिलीवर करते हैं। तो पहला स्टेटमेंट अपने आप में बिल्कुल गलत हो जाता है, शेड्यूल कमर्शियल बैंक का ही ज़्यादातर शेयर होता है। दूसरा यहाँ पे बात कर रहा है कि डीसीसीबी का एक इंपॉर्टेंट फंक्शन रहता है कि वो पैक्स को यहाँ पे फंडिंग दे। Yes, that is definitely the case. तो स्टेट कोऑपरेटिव बैंक टॉप के ऊपर, फिर district central cooperative banks and आखिरी में PACS primary agriculture credit societies. तो इस तरह से यहाँ पे ये चीज़ें फ्लो करती हैं। तो पहला गलत था, सेकंड ठीक था, इसलिए आपका सही आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर बी 2 ओनली। आज का आपका होमवर्क क्या रहेगा? पहला क्वेश्चन आपका होमवर्क रहेगा ये जो UPSC ने हमसे 2018 में क्वेश्चन पूछा था, इसका आंसर इन चारों ऑप्शंस में से मुझे आप नीचे कमेंट्स में बता सकते हो। दूसरा आपका होमवर्क है UPSC ने जो 2019 में क्वेश्चन पूछा था regarding coal sector, coal blocks and कहीं ना कहीं कितना इंडिया डोमेस्टिकली सेल्फ सफिशिएंट है या नहीं है, तो इसका आंसर भी आप मुझे नीचे कमेंट्स में बता सकते हो। दोस्तों ये थी आज की डिस्कशन। आई होप आप सभी को आज का सेशन बहुत अच्छे से समझ आया होगा। इसी तरह से आप भी अपने एंड पे हार्डवर्क करते रहिए। Thank you very much for the discussion.